हेलो हिंदी मीडियम अकेडमी में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आरूम कुमार यादो और आज हम देखेंगे गणित कक्षा 10 की जो NCRT प्रशनावली 6.3 है इसके प्रशन संक्या 6 से लेके 10 तक का सॉल्यूशन और इससे पहले की वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के description में मिल जाएंगे लेकिन question सुरू करने से पहले मैं आपको बतादू कि अगर आप कक्षा 10 की विज्ञान में किसी तरह की problem face कर रहे हैं तो आप आरम बैच जोइन कर सकते हैं जहां पर मैं आपको live पढ़ाऊंगा मतलब जितनी भी classes इसमें होंगी वो सभी की सभी live होंगी और ये जो batch रहेगा या ये जो course रहेगा ये NCRT बेच रहेगा मतलब जितने भी chapter आपके NCRT में हैं वो सभी मैं आपको अच्छे से cover करा रहा होंगा आपके doubt classes भी होंगी PDF में आपको notes भी मिलेंगे साथी साथ हम previous yes के questions भी देखेंगे और chapter wise important questions भी इसमें हम देख रहे में अगर आप Hindi medium से हैं तो आप RM batch को join कर सकते हैं बहुती कम प्राइज रखा है मैंने इसका और ये जोइन करने के लिए आपको प्ले स्टोर से एके study app डाउनलोड करना है तो यहां पर देखो जो प्रशन संक्याच्छा है इसमें क्या बोला गया इसमें बोला गया आकिरती 6.3 साथ जो कि आपको यहां पर आकिरती दिख रही है इसमें यदि तिरभूज ABE सरवांगसा में तिरभूज ACD के देखो यहां पर ABE मतलब य यह वाला जो तिरभूज है यह सरवांगसम किसके है ACD यानी इसके ठीक है अगर ऐसा है तो दर्साइए की ADE ABC के समरूप होगा ठीक है ADE मतलब यह छोटा वाला यह समरूप दर्सान है ABC यानी इस बड़े वाले तिरभूज के ठीक है तो इसको कैसे करेंगे देखो सबसे पहले हमें लिखना है हमें क्या दिया है हमें क्या सिद्ध करना है तो पहले मैं वो लिख लेता हूँ फिर हम आगे बात करेंगे तो यहां पर देखो जो भी हमें यहां पर given था या दिया था मैंने यहां पर लिख दिया दिया है मैं और ओर जो हमें सिद्ध करना है या दर्साना है कुछ भी लिसकते हैं अब बात करते कि हमें करेंगे कैसे एक बार और नजर ढालो यहाँ पर कि जो हमें सिद्ध करना उसमें एक ट्र्बूज ADE है, ADE मतलब यह छोटा वाला त्रिभूज और यह त्रिभूज समरूप करना है ABC यानि की जो यह बड़ा वाला त्रिभूज है इसके अब इन दोनों में खास बात क्या है कि दोनों ही त्रिभूज में चाहे मैं छोटे वाले की बात करूं यहाँ पर कोण A आ रहा है तो एक चीज तो पता की कोण A तो दोनों है दूसरी बात, अब अगर मैं किसी तरह से इनके किनारे किनारे की भुजाओं का अनुपात मतलब जो यह AD है इसका अनुपात AB के साथ बराबर दिखा पाऊं चोटे वाले तरिभुज की भुजा A और बड़े वाले तरिभुज की भुजा AC यानि कि इसका अनुपात इससे और इसका अनुपात इससे दिखा पाऊं बराबर तो किनारे किनारे की भुजाओं का अनुपात बराबर हो गया और बीच वाला आयक जो कोण है कोण है वो बराबर हो गया तो भुजा कोण भुजा नियम लग जाएगा अब मैं यह करूं गया से ठीक है तो देखो इसके लिए मैं क्या करता हूं जो मुझे दिया है इसको मैं उठा लेता हूं ठीक है मैंने लिखा यहां पे कि भैया त्रिभूज A B E सरवांसम दिया गया है त्रिभूज A C D के ऐसा मैंने क्यूं लिखा मुझे कारान लिखना होता है तो मैंने लिखा दिया है अब ज़रा ध्यान से देखो अब मुझे पहले क्या चाहिए मुझे चाहिए AD बटे में AB बराबर AE बटे में AC ठीक है? ये कैसे लेगे आओंगो? CDC बात है पहले इसमें AD ढूणो कहीं दिख रहा है क्या AD? ये रहा शुरू का अक्षार और लास्ट का अक्षार मिला के क्या बन रहा है? AD तो अगर ये दोनों तिरभूच सरवांग सम है तो इनकी संगत भुजाएं बराबर होंगी संगत भुजा कैसे ढूणते हो आप यहां से? शुरू का और लास्ट का अक्षार गर लिया है अब AD बनाएं तो इसके सुरू का अक्षार देखो क्या मिल रहा है? AE तो यहां से मैं बोल सकता हूँ AE बराबर AD हो गया ठीक है? मुझे क्या पता लगा है यहां से? AE बराबर AD यही क्यों लिखा? और कुछ क्यों नहीं लिखा? क्यूंकि मुझे सबसे पहले नज़रा रहा है AD तो मुझे चीह है, AD के बटे में मुझे AB रखना है, तो AD यहां से मिल रहा था, उसके कॉर्रस्पोंड में AE आ गया, तो मतलब यह दोनों बराबर लिख लिया, ठीक है इसका कारण आपने पढ़ा हुआ है CPCT इसका मतलब होता है सरवांगसम तिरभुजों के संगत भाग बराबर होते हैं, यह हमने क्लास नौ में ही किया था, ठीक है, एक बात यह हो गई, ठीक है, आप देखो यार मुझे क्या चाहिए होगा, मुझे चाहिए होगा AD बटे में AB, तो मुझे AB ढून है AB कहां पर है, AB ढूनो, जो यहां पर आपको सरवांकसम दिया गया तरभुज, इसी में से देखना है AB तो AB कहां से मिल रहा है, सुरू के दो अक्षर मिला दो AB, तो इसके संगत में कोना है, का सुरू के दो अक्षर जहां मिलाओ AC, यानि कि AB, AC के बराबर होगा उसके नीचे AB, तो यहां पर इसको दो बदल लेते हैं, AD को पहले लिख दो मतलब यह वाला इधर लिख दो, यह वाला इधर लिख दो, कोई फरक नहीं पढ़ रहा ठीक है, बराबर A ही उधर लिख दिया इसको मैंने बोल दें समीकरण 1, इसको बोल दें समीकरण 2 जो इधर रहा, उनको आपस में भाग में लिख दो, यानि कि उपर लिखा A E और नीचे लिख दिया A C ठीक है, अब जरा देखो, कहां तक हम सिद्ध कर चुके हैं कहां तक हम सिद्ध कर चुके हैं, हम कर चुके हैं AD बटे AB, AD यह रहा बटे में यह पूरा, यानि छोटे वाले तिरबुच की भुजा AD और बड़े वाले की भुजा AB, बराबर सिद्ध कर चुके हैं A E, बटे AC A E मतलब छोटे वाले तिरबुच की भुजा, और यह बड़े वाले तिरबुच की भुजा इनका अनुपात हम बराबर सिद्ध कर चुके हैं साथ ही साथ जो बीच वाला कोण है कोण A वो तो दोनों में ही है ठीक है तो हम दो लिख सकता हूँ कोण A बराबर कोण A ये तो कोमन है या उभैनिष्ट बोल सकते हो ठीक है जो कोमन है यानिं़ बड़े वाले कोन Indian लगा किनाटे किनारे की भुजाओं लगा कानुपात और बीच वाला कौण तो सवाक्ता से ऐसा हुआ है उमीद करता हूँ अपको यह प्रश्ण समझ में आ गया चाठा अब बात सत्वे प्रश्चन की, ठीक है? यो सत्वा प्रश्चन है थोड़ी सा लेन्दी लग रहा है देखने में कि यह थोड़ा बड़ा सा है बर कोई दिक्कत नहीं अराम से हो जाया गई, देखो पहले समझ लेते हैं इसमें क्या पूछ रहा है और क्या बता रहा है उसके बाद आगे बात करेंगे, यहां पर देखो इसमें बोला गया है कि आपके पास एक आगरती है जो कि यह रही, इसमें त्रिभुज ABC के सीर्स लंब AD और C परसपर बिंदू P पर परतिछेद करते हैं ध्यान दो, यहां पर एक त्रिभुज है ABC मतलब ABC, यह एक त्रिभुज है इसके दो सीर्स लंब, सीर्स लंब का मतलब होता है त्रिभुज के एक सीर्स से सामने वाले भुजा पर डाला गया लंब तो इसके दो सीर्स लंब है, A से एक लंब डाला गया है इस भुजा के ऊपर, यानि कि यह 90 डिगरी होगा उधर 90 है तो इधर भी 90 होगा है याद रखना ठीक और यहां से एक सीरसलम डाला गया है ठीक है या इधर 90 होगा यह दोनों सीरसलम जहां पर काटते हैं उस बिंदू को नाम है पी इतना हमें बताया गया question में यानि कि यह दिया है में लिखेंगे हम और यह चारों चीजें हैं में दरसाना या सिद्ध करना तो यह हम कहां लिखेंगे सिद्ध करना है में तो पहले मैं दिया है और सिद्ध करना लिख लेता हूं उसके बाद हम बात करेंगे कि इसको solve कैसे करना है ठीक है यार तो देखो जो दिया है मैंने वो दिया है । जो चिद्द करते हैं। जो मैंने यहां पर कर दिया, बात करता है, इस कौॉम करेंगे कैसे, ठीक है? पहले Brazil क्या है ऐ प्र CDP, तो मैंने लिखा त्रिभुज AEP वा त्रिभुज CDP में मतलब इसमें हम क्या क्या कर सकते हैं, उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है आप देखो AEP वाज CDP है कहां पे, उसको एक बार visualize करो बहुत जुरूरी है AEP, यहनि A से E पे गए P की तरफ निकल गए इस वाले त्रिभुज की बात किया रही है CDP देखो कहां पर है C से D पे जाओ, P पे निकल जाओ इस त्रिभुज को इसके समरूप दिखाना है, अब देखो समरूप दिखाने के लिए हम क्या करेंगे यार एक उधर 90 है तो याइस पर यह भी 90 होगा इसको बोल देता हूँ कोण 1 ताकि मुझे कोणों का बार बार नाम ना लिखना पड़े पूरा पूरा यार, है ना इसको बोल देता हूँ कोण 2 कोण 2 और 3 बराबर होंगे, शीर सब भी कोण इसको 3 बोल दिया, यह वाला जो कोण है इसको मैंने कोण 4 बोल दिया, ठीक है अब मैं क्या करूंगा अब मैं यहाँ पर सीधा-सीधा बोल सकता हूँ भाई, AEP AEP में जो कोण 1 है वो बराबर होगा, CDP के कोण 4 के ठीक है, दोनों ही किसके बराबर हो जाएंगे, 90 के अच्छा, दोनों 90 के बराबर क्यों ही हमें कारण लिखना पड़ेगा, तो हम लिखेंगे यार CE जो है न वो लंब दिया गया है किसके उपर, AB के उपर तो यार अगर यह लंब दिया है, तो यह 90 डिग्री होगा ठीक है, और बराबर होगा, जो उपर CDP दिख रहा है, उसके कोण 3 के अच्छा, यह क्यों बराबर है यह तो मैंने बताया था, कि भाई, ऐसे जब 2 रोएक खंड आपस में काटे हैं तो यहां आपने सामने के कोण बराबर होते हैं ठीक है, जैसे यह बराबर हुए, हम क्या बोल सकते हैं एंगल, एंगल, यानि कोण-कोण समरूपता से भाई, दो कोण अगर तिरभुजों के बराबर हो गए तो कोण-कोण समरूपता लग जाएगी तीसरे कोण की ज़रूत नहीं हो, वो बराबर ही होगा तिरभुज AEP समरूप हो गया तिरभुज CDPK हो गया पहला हिस्सा ठीक है, पहला हिस्सा आपको समझना आ गया ठीक है, तो यह पहला हिस्सा है आप चाहो तो इसको कॉपी कर सकते हो ठीक है, या फिर स्क्रीन सोट ले लो ठीक अब मैं इसको मिटा रहा हूँ क्योंकि अब हम बात करेंगे दूसरे हिस्से की याद रखना यह पहला हिस्सा था ठीक अब चलो दूसरे हिस्से की बात करते हैं जो इसका दूसरा हिस्सा है ठीक है पहला हिस्सा हो गया याद रखना पहला हिस्सा हो गया अब दूसरे हिस ठीक अब एक बार देखो कि A, B, D और C, B, E है कहां पर ठीक है इसको मिटा रहा हूं ठीक है ये मत मिटा ना एक दो तीन चर्जा लिख दियो और लिके रहने देना ताकि टीजर को पता रहे आपने एक किसको बोला दो किसको बोला है अब A, B, D और C, B, E की बात करते हैं A, B, E, A, B, D ठीक है A से B पे जाएंगे D की तरफ निकल जाएंगे ठीक है थोड़ा टेड़ा हो गया A से B की तरफ गए D की तरफ निकल जाएंगे यानि एक तरफ तो यह है इसको हमें समरूप दिखाना है C, B, E के C, B, E कहां पर है भाई ठीक है देखो C, B, E, C से B की तरफ जाना है C से B की तरफ गए, E की तरफ निकल गए यानि इस त्रिपूज की बात कर रहे है ठीक है तो इन दोनों ही त्रिपूजों में देखो यार इन दोनों ही त्रिपूजों में ठीक है एक काम करो इसको भी नाम देदो ये बाला कॉन जो लाल बाले त्रिपूज में आ रहा है इस इसको बोल दो कौण 6 ठीक है अब देखो यार इन दोनों त्रभुजों में कौण 5 और कौण 6 बराबर होंगे ठीक है क्योंकि यह लंब थाद लगी नभी बनेगा देखो यार कौण 5 अरी बराबर और जो यह पीला वाला त्रभुज है तो कौण 5 और कौण 6 प्रतिक 90 डिगरी का है क्यों है 30 डिगरी आप सिदे सिदे भशी दीजर लिखोगे यार क्योंकि C लंब है वी के उपड़ तो जाहे इसी बात है, इधर भी 90 होगा, अधर भी 90 होगा, हमें 6 से मतलब है और AD लंब है, फिर से BC के होगा, यह हो गया दूसरी बात, इस बार क्या हो रहा है देखो, चाहे आप इस red वाले triangle की बात करो इसमें भी कौन B आ रहा है, चाहे आप इस पीले वाले त्रभुज की बात करो इसमें भी कौन B आ रहा है, तो कौन B दोनों में भीजा कौन B बराबर कौन B, common या अभैनिष्ट, ठीक है चाहे आप common लिख दो, अभैनिष्ट लिखो एक ही बात है समझ भागे बाद फिर से एंगल-एंगल समरूपता से त्रिभुज ABD समरूप हो गया त्रिभुज CBEK ठीक है बैई यहां दूसरा हिस्सा भी हो गया अब तीसरे हिस्से की बात करेंगे इसका स्क्रीन सोट ले लो ठीक है हम इसको मिटा रहा हूं तीसरे हिस्से की बात कर लेते हैं है इसको रहने देते हैं ठीक है यह मैं लिखना ही होता है कि ने दो तीसरे हिस्से की सिर्फिया कर लेते हैं are आप ढूसरे हिस्से माने क्या देखो ए ए पी और डी बी रिखwives त्रिभुज ए ए पी वा त्रिभूज ए डी बी में पहले देखते हैं कहां पर ठीक है इसको मिटाते हैं जो आपने नंबर इंग करिये फिर से बोल रहा हूँ वो मत मिटाना ए ए पी कहां पर है भाईया ए ए पी ए से ए पर गए पर निकल लिये यह रहा ठीक है भाई ए डी बी कहां पर है ए से डी पर जाओ ठीक है ए से डी पर जाओ और बी की दरब निकल लो यानि यह वाला समझ रहे हो यह जो रेड वाला दिखरा है यह जो रेड वाला दिखरा है इसको यह पीला वाला दिखरा है यानि की ए पी और A, D, B इसमें देखो क्या खास बात में ज़रा रही है A, कौन A एक तो दोनों में चाहिए पीसर लाल वाले की बात करो इसमें भी कौन A आ रहा है अब इस पीले वाले कौन की बात करो इसमें भी A आ रहा है और लाल वाले का कौन A तो इसका और पांच उसका बराबर हो गए और कोणे दोनों में कोणे बराबर कोणे धोनों में होए मतलब को मने या उबैनिश लिख सकते हो, ठीक है, तो फिर से यार, तिरिभूज, AEP, समरूप हो गया, तिरिभूज, A, D, B के, कौन सा नहीं हम लगा, कौन-कौन समरूप था, ठीक है, यह भी हो गया, तो यह तीसरा हिस्सा था, चलो, अब बात कर लेते हैं, जरा, चौथे हिस्से की, तीसरा हिस्सा भी हो गया, चौथे हिस्से में देखुआ यार, कौन-कौन से तिरिभूज हैं, तिरिभूज, P, D, C, वा, तिरिभूज, B, E, C में, कहां पर हैं, जरा पहले इनको विजुलाइज करो, पहले इसके लिए इसको मिटाना पड़ेगा, ठीक है, P, D, C, कहां पर है भाई, P, D, C, P, D, C, पर गया, C, पर निकल लिए, ये वाला तिरिभूज, ठीक है, B, C, कहां पर है, B, C, कहां पर है, B, C, E, पर गया, इसको color change क इसको पीले वाले के करना, E, C, साब से, नाम ऐसी होना चीए, P, D, C, B, C, कैसे करेंगे, देखो यार, इन दोनों में, खास बात क्या नजरा रही है, जो ये लाल वाले तिरिभूज है, देखो ध्यान से, लाल वाली जो भुजा गई, ये यहां से यहां उड़ गई, मतलब लाल वाले का जो कौन 4 है, वो 90 है, और जो ये B, E, C है, इसका कौन 690 है, तो मैं कहा सकता हूँ कि यहां, कौन 4 बराबर कौन 6, परतेग 90 डिगरी, ठीक है, रीजन वही है यह का, ये इसके परपेंडिकुलर, वो इसके परपेंडिकुलर है, मतलब लंब, ठीक है, और क्या ह इस दोनों में, और इन दोनों में क्या है, कौन C दोनों में है, देख लो जाए, कौन C बराबर कौन C, कौन C लाल वाले त्रिभूज में भी आपको दिख रहा होगा, और पीले वाले त्रिभूज में भी दिख रहा होगा, उपर देखो कौन C, ठीक है, तो फिर से यार, ज आपको प्रश्ण संख्या साथ ठीक है थोड़ा टाइम लगा बट आसान प्रश्ण था अच्छा अगला वाला जो प्रश्ण है प्रश्ण संख्यार इसको देखो इसने बोल रहा है समांतर चत्रभूज A, B, C, D की बढ़ाई गई भुजा A, D पर इस्थित E एक बिंदू है अब ये फिगर सही समझ लाएगा आपको तथा B, E, भुजा C, D को F पर प्रतिछेट करती है इसको दरसाना देखो जब तक फिगर नहीं बनाओंगो ना समझ नहीं बाओगई अब फिगर बनाता हूँ A, कहां से एक समांतर चत्रभुज बनाया मैंने ठीक है इसका नाम लिखा A, B, C, D क्या कह रहा है कि वहीया A, D पर कोई बिंदू E इस्थित है A, D को बढ़ाए गया A, पहले फिर D है मतलब A से D की तरफ बढ़ाना है तो A से B की तरफ बढ़ा दिया ऐसे ठीक है इसको आगे ब बनेगा जब B और E को जोड़ोगे देखो या, B और E को जोड़ दो, यह हो गया B, E तो B है C, D को काटा तो यह कह रहा है B, E भुजा C, D को F पर काटती है यहां पर प्रतिछेद करती है काटती है उस बिंदू को नाम है F, इतिनी बात समझ मैं है तो फिर समझाता हूं, एक समांता चत्रभूज है A, B, C, D, A, D को बढ़ा दिया गया E तक, B, E को मिलाया, तो जाइर सी बात है इसको C, D को काटती हूँ जाए कि जहां पर काटा वो F है, हमें दरसान है A, B, E और C, F, B समरूप हैं, कहां पर हैं A, B, E, A से गए, B पर B से गए, E पर यानि यह इन दोनों को हमें समरूप दिखाना है, बहुत असान है यार, पहले दिया है और सिध्ध करना या दरसाना है लिख लेता हूँ, फिर बात करता हूँ कैसे करेंगे इसको, ठीक है तो देखो यार, जो दिया है, वो मैंने दिया है में लिख दिया, जो हमें सिध्ध करना है य आपको क्या लिखना है आपको लिखना है त्रिभूज जो हमें सिद्र गरना इन में यानि कि A B E वा ठीक है ना यहां पर समरूपतों नहीं सकता भी सिद्र नहीं किया इसलिए वा लिकेंगे वा त्रिभूज C F B में सबसे पहली बात ध्यान दो जो यह रेड वाला त्रिभू अब यह काँब एभाल है ऐसा कैसे हो गया आपको याद रखना है कि अगर अपने पास भीया है एक समानतर चत्र बूज तो समानतर चत्र चत्र बूज के समुक कोन बराबर होते है मतलब यह वाला इसके बराबर होगा और यह वाला इसके बराबर होगा, अभी फिलाल हमें इससे मतलब नहीं है, हमें क्या करना है, हमें इन दोनों से मतलब है, तो इन दोनों को मैंने बराबर दिखा दिया, देखलो यार, A और C, सम्मुक कौन ही तो है, हमने सामने के, समांतर चत्रबुज में, ठीक है न, क्योंकि हमें जो ये त्रीबुज दिया गया है, ये पूरा, ये एक समांतर चत्रबुज है, तो ये वाला कौन, इस कौन के सम्मुक कौन होगा, और ये बराबर होगा, ये लिखना पड़ेगा, तो में लिख देता हूँ, ठीक है, एक बात तो होई, अब जरा आजो इधर, ठीक है, जो लाल वा डो, मैं सीधा सीधा बोल सकता हूँ, ये गोंड वराबर कोन दो, ठीक है, क्यूं हुआ ऐसा, क्योंकि अंतर एक आंतर कोंड है, अंतर एक आंतर कोंड कैसे है, समझा देता हूँ, लिख लूँ पहले, जयान से देखना, देखना तो धांसी पड़ेगा न भाई देखो यह धांसी देखना ये जो भुजा है BC और ये जो भुजा है AD ये समानतर चतरबुच की सम्भुजा है समानतर ही होगी ठीक है अब इसी भुजा को आगे बढ़ाया गया है यानि कि ये AD मेडी नहीं बिल्कूल ऐसे ही आगे खापनी ठीग हें तो जो ये संवंतर बुझाएं हैं उनको अगर त्िर्यक रेखाय से काटए तो इधर वाला कौन इधर वाले कौन के बराबर होका हैं जाएं यह तिर्यक रेखा यह और यह इक अंतर कौन ऌई अब जैसे इतना हुआ इनके 2 कोण में मिल गए बराबर 2 कोण बराबर मतलब कौन सा नहीं हम लगा सकते हैं कौन-कोन समरूपता से तो कौन-कोन समरूपता से यह लिख लेना कौन से त्रिबूज त्रिबूज जो भी थाया घ्री A,B,E समरूप हो गया सुवाल खता ठीक है इसको भी समझो करें प्रश्न को समझने में थोड़ टाइम दिया करो ठीक है शुरवात में यह मैं सोचो की सोल्व कैसे होगा पहले समझे बताया क्या है पूछा क्या है ठीक देखो यहां पर फिर से हमें एक अखिरती दी गई है यह रही इसमें ABC और AMP दो सम कोण तरुज़ है ABC कहां पर विजराइज करो ABC यह रहा किसका कोण बी नब्भख मतलब यह समकौण तरुज़ है AMP कहां पर देखो ए से MP पर निकल गया यानि कि यह वाला ठीक है इसमें यह वाला नब्भग है मतलब यह समकौण एक जो हमें चीज़े कारी ही तो क्या करते हैं तर्सक्राइब दो करते हैं अंग अ करना इसी पर आज़ो मैंने लिखा पहले पॉइंट में ठीक है यानि कि त्रिभूज ए बी सी ठीक है वा त्रिभूज ए एम पी में बहुत असान प्रश्ण है देख लो यार एबी सी कहां पर है यह रहा यह रहा एबी सी इसमें कौन बी कितना आ रहा है 90 डिगरी आ ठीक है तो कौन बी हो गया और अगले वाले में यानि इसमें कौन M 90 आ रहा है तो सीधी सीधी बात है कि कौन B बराबर कौन M लिख सकते हैं तो मैंने सीधा सीधा लिख दिया कौन B बराबर कौन M, ठीक है क्यों है ये बराबर, क्योंकि प्रते एक 90 डिगरी दिया है हर एक 90 डिगरी है, सीधी सी बात हो गए दूसरी बात कौण A बराबर कौण A कौण A बराबर कौण A भाई अब चाहे A, B, C देख लो इसमें भी कौण A आ रहा है A, M, P देख लो इसमें भी कौण A आ रहा है दोनों में हैं मतलब common या उभेनिश लिख दो अब जैसे इतना हुआ त्रिबूज A, B, C समरूप हो गया त्रिबूज A, M, P के ठीक है कौण सी समरूपता लगी कौण कौण समरूपता से लिख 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 अब आगे आजो ठीक है अब देखो जो second size का यह तो ऐसे ही हो जाएगा क्यों क्योंकि त्रिबूज हमने समरूप कर दिये और यह जो मैं सिद्ध करना न इसी इनी त्रिबूजों की संगत बुजाओं का अनुपात है तो हमने पता यार त्रिबूज अगर समरूप हो तो उनकी संगत बुजाओं का अनुपात बराबर होता है कैसे करेंगे, कोई एक तो देख के लिख लो, जैसे मैंने लिख दिया CA, अगर मैं CA देख के लिखा है, तो इसके नीचे वाला मैं यहां से नहीं लिखूँँगा, बल्कि यहां से दिखूँँगा, कि कौन किसके संगत आ रहा है, जैसे CA है, CA के संगत कौन आएगा, कैसे पत बराबर कोई एक तो भी देख के लिए सकते हैं बीसी अगर बीसी मैंने यह से उठा लिया तब इसके नीचे कौन आएगा देखो बीसी कैसे बन रहा है शुरू बीच वाला अक्षर और लास्ट वाला अक्षर एंपी वही तो चाहिए है यार ठीक है हो गया सिद्ध क्या कारण लिखोगे यहां पर लिख लेना बहुत लंबा है तो मैंने लिखता आप लिखना समरूप्तिर भुजो की संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है ठीक है तो यार यह प्रश्न भी हो गया प्रश्न संख्या 9 अब बात कर लेते हैं प कुछ दिमाग के ऊपर से जाएगा यहां पर देखो ऐसे समझाता हो फिकर के साथ यहां पर क्या बोला गया है यहां पर कह रहा है वह अपने पास दो त्रिभुज है ठीक है ना एक का नाम ए बीसी और दूसरे का नाम ए फीजी तो पहले यह बन लेता हूं मैं फिर आपको स पढ़ू ना और साथ साथ फिगर कंप्लीट करता रहूं तब आपको संगना आएगा देखो यह दोनों केमरे में आ रहे हैं ठीक आप देखो यहां पर सीडी और जीच एसी बी और ईजी अफ के संदी भाजक है कोण एसी बी कहा है एसे सी पे गए बी की तरफ निकल गया न उसको बोल रहे हैं ये सी डी सो सी तो यही पर संदी भार मतलब राबर बार टुकड़ है मतलब यह वाले टुकड़े के बराबर है यह वाला कोण, सीफeting के बराबर है ठीक है, इसका, यानि कि इस कोन का सम्दी भाज़क है, तो इस कोन का सम्दी भाज़क कहा होगा भाई, इसके बीचों बीच से निकाल दो, ठीक है, यानि कि अब याद रहे, ये वाला कोन, इस वाले कोन के बराबर हो गया, क्योंकि बराबर बराबर टोकड़े हो है, अगर ऐस इतना हमें बताया गया है अगर ऐसा है तो हमें और एक और बात है ठीक है इतना हमें बताया गया एक और बात बताई गया कि ABC FEG के समरूप है ABC मतला जो ये बड़ा वाला त्रभूज है ABC ये FEG यानि कि इसके बड़े वाले त्रभूज के समरूप है तो जो बड़े वाले नज़र आ रहे हैं आपको पीले पीले त्रभूज ये समरूप है हमें ये चारो चीज़े दरसाना है कैसे करेंगे पहले दिया है लिख लेता हूं दरसाना लिख लेता हूं फिर आगे बात क C D A C B का और G H E G F कोन का समधी भाजग है ठीक है ना और जो हमें सिद्ध करना था मैंने ऐसे मांक कर दिया मतलब यही चाहरा तीनों पॉइंट आपको लिख देने अब हम कैसे सिद्ध करेंगे देखो सिद्ध क्या करना इसको भूल जाओ पहले एक बात याद रखो जो जो हमें पता है ना इनकी जरुत्त में पढ़ेगी ठीक है मतलब जो हमें बताया गया उससे में क्या क्या इंफोर्मेशन मिल रही है पहले मैं वह निकालके लिख लेता ह पहले मुझे पता है त्रिबूज ABC में देखो ध्यान दो त्रिबूज ABC में इसको मैं बोल देता हूं कौण 1 इसको बोल देता हूं कौण 2 ठीक है त्रिबूज ABC में मुझे पता है CD जो है वो कौण ACB का समधी भाजक है यह तो मुझे पता ही है मैं दिखावे देता हूं CD है इस पूरे कॉण को, पूरे कॉण को दो टुकड़ों में बाट दे रहा है, इसका मतलब कोण है बरावर कोण 2 हो गया, इसको अब समहिए के रहा है, फिर से समझे एसको नहीं समझ आ रहा, ये जो पूरा कॉण था, यानि कि इतना इसके दो बराबर टुकड़े होगा एक टुकड़े का नाम रखा एक एक टुकड़े का नाम रखा दो तो क्योंकि बराबर बराबर टुकड़े हैं तो एक बराबर दो होगा ठीक है अब इसकी जरुद हमें पढ़ने वाली है यह लिख दिया मैंने इसी तरह से जो यह दूसरा वाला त्रिभूज है नवो वाला यानि कि त्रिभूज F.E.G. में F.E.G. में इसी तरह सिधा सिधा लिख दो इसी प्रकार इसी प्रकार जब एक Question में एक हिस्से के जैसे दूसरा हिस्सा हो तो इसी प्रकार लिखके सीधा result लिख दो इसी प्रकार इस त्रिभूज में जो कौण 3 है वो कौण 4 के बराबर हो जाएगा यार क्योंकि इसमें भी तो इस पूरे कौण को यह समध्य भाजित करता है मतलब यह वाला इसके बराबर होगा ठीक है इतनी बात समझ में आ गई इसको मान लिया समय करण दो एक और बात हमें बताई गई है कि भाईया त्रिभूज ABC जो है ना अभी देखते रो पहले जो सिद्ध करना वो बात में सोचेंगी त्रिभूज F E G के समरूप है अगर यह समरूप है तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा संगत कोण बराबर होगा अभी भुजाओं से मतला कुछ खास मतलब है नहीं अभी हमें मतलब किस से है में ली अभी हमें मतलब है कोणों से ठीक है ध्यान दो यहां से मैं कहा सकता हूँ कि कोण C बराबर कोण G होगा अभी पहले इतना लिख लो ठीक है यहाँ पे क्या लिखोगे यहाँ लिखोगे समरूप त्रभुजों के संगत कोण बरावर होते हैं इसको समिकरन तीन समझो अब 1,2,3 से क्या मिल रहा है समिकरन 1,2,3 से ठीक है 1,2,3 से क्या मिल रहा है देखो एक तो 2 के बराबर है 3, 4 के बराबर है और C और D C और G आपस में बराबर है तो एगर ये पूरा कौन इस पूरे के बराबर हो गया तो इनके आदे आदे भी तो आपस में बराबर होंगे ऐसा मान लो कि ये पूरा अगर 2X है तो ये पूरा भी 2x ही होगा तो ये उसका आधा x हो जाएगा ये उसका आधा x हो जाएगा अगर वो भी 2x था तो उसका आधा x यानि 4 ही बराबर हो गए कौन-कौन से 1,2,3,4 इसका मतलब 3 संभिणस में कह सकता हूँ कौन 1,2,3,4 ऐसा मैंने पहले ही जान भूज के लिख दिया ताकि जिंजटी खतम रहे ठीक है? कोई साभी कहीं भी उच करो इन में से आपस में फिर से समझा देता हूँ ये पूरा माल लो, x मैंने ही समझ में आए तो 100 डिकरी माल लो पूरा माल लो अगर 100 होता तो ये भी पूरा 100 होता क्योंकि दोनों बराबर हैं C और G तो अगर ये 100 का 1-2 है तो ये 50 होगा ये भी 100 का 1-2-50 होगा वो भी 100 है तो 100 का 1-50 चारो ही 50-50 के होगए तो आपस में 4 ही बराबर होंगे न अब मैंने जानगुज के ऐसा लिख दिया ताकि मुझे बार बार ये तुम्हें ना दिखाना पड़ेगी वो इसके बराबर क्यों, वो इसके बराबर क्यों क्योंकि इनकी जरूत पढ़ने वाली है अब बात करते हैं सिद्ध करेंगे कैसे याद रहे, एक, दो, तीन, चार सारे बराबर हो चुके हैं ठीक है? अब देखो पहले पार्ट में CD बटे GH बराबर AC बटे FG ये हमें दिखाना है, हम पहला पार्ट सुरुआत में नहीं करेंगे क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि तीसरा पहले करने में फायदा है भी या अगर मैं पहले तीसरा हिस्सा कर लूँ, जड़ा रहां से देखो अगर तीसरा हिस्सा आपने कर लिया सिद्ध, तो यार तीसरे हिस्से की संगत बोजाओं कानुपाती तो दे रखा है वो जैसे तीसरे में देखो, CD मिल रहा है आपको, CD, यह रहा CD ठीक है, अगर यहां से CD लोग है, तो CD, लास्ट, बीच का अक्षर और सुरू का अक्षर CD है तो बीच का G और H, तो यहां पर देख लो GS दिख रहा है इसी तरह से AC, लास्ट का और सुरू बीच का AC और लास्ट का और बीच का F जी, वही तो है मतलब तीसरा हिस्सा हमें करने में फायदा है, हमें तीसरा हिस्सा करने में फायदा है तो हम क्या करेंगे, हम पहले तीसरा इससा करेंगे. तो मैं क्या करता हूँ, पहले फिगर को नीचे ले आता हूँ. ऐसा आप कर सकते हो, इसमें हिच की चाना मत, कि पहला हिस सही पहले करना पड़ेगा, ऐससे कोई नियम नहीं है. ठीक है? तो यहां पर आते हैं मैंने लिखा third part ठीक है, मैं क्या कर रहा हूँ पहले तीसरा हिस्सा कर रहा हूँ ठीक है, तीसरे से पहला हो जाएगा नाम से third part मतलब तिर्भूज third part में क्या था, तिर्भूज dca, इसको भी नीचे ले आऊंगा ठीक है, तिर्भूज dca वा तिर्भूज hgf में अब जरा ध्यान दो dca कहा है और hgf कहा है, है ना किस कलर से, चलो इसी से ज़ाते है, dca मतलब ध्यान देना dc c पे गए, a पे आगे भाई साब, ये वाला तिर्भूज किस के, hgf hgf कहा है, s, g पे गए, f पे आगे, लाल वाले पे नज़ा रखना, इसमें एक बात तो क्या है, एक बराबर 3 उपर सिद्ध कर चुको है, कौन एक बराबर क्या है, कौन 3, 4 ही बराबर है, किसी को भी मूठ आगे, किसी की बराबर लिख सकते है यहां बोलेंगे, यहां फाल तो मत बोलो, हमने उपर सिद्ध कर रखा है, इसलिए हम लिख सकते हैं तो उपर सिद्ध किया, एक बराबर 3 दूसरी बात क्या, और कुछ दिख रहा है इनमें, हाँ, यार, कौन A बराबर कौन F, ठीक है, क्यों, क्यूंकि जो तिर्भूज था न, सुरुवात में जो दिया था, A, B, C, याद करो बड़ा वाला तिर्भूज यह पीला वाला A, B, C, वो समरूप किसके था तिर्भूज F, E, G, K तो मतलब कौन A बराबर कौन F हो जाएगा, बड़े वाले तिर्भूज में भी तो कौन A है ठीक है, तो कौन A बराबर कौन F ठीक है, यहाँ क्या लिखोगे समरूप तिर्भूजों के संगत भाग बराबर होते हैं तो A बराबर F भी होगा शुरुवात में चले जा एक्दम जो बड़ा वाला तिर्भूज है, पीला वाला यह बड़े वाले तिर्भूज के समरूप दिया गया है F, E, G के तो इसका कौन A, इसका कौन F संगत भाग बराबर होंगे न ठीक है, तो कौन सा नियम लग गया रेड़ वाला तिर्भूज H G, F, K समरूप हो गया जैसे ही यह हुआ, अब आप दूसरा हिस्सा कर सकते हो अब यहाँ पे लिखो दूसरा हिस्सा दूसरे हिस्से में हमें जो चाहिए था वो इसकी संगत भूजाओं का ही अनुपात है दिखा दूँगे आपको यहाँ पे आजा भई यह रहा देखो दूसरा हिस्सा दूसरे हिस्से में क्या पहला हिस्सा मतलब, दूसरा नहीं पहला ठीक है पहले हिस्से में क्या, CD बटे जी अची है CD कहा है, बीच का और सुरू का अक्षर लिख दिया, CD बटे में, G, H चाहिए G, H कहां पे है G से H पे आ गए बराबर A, C चाहिए, A, C कहा है A से C पे आए और F, G, F से G पे आ गए यह हो गया, यहां क्या लिखोगे संबुरूक तिभुजो की संगत भुजाओं का अनुपाद बराबर होता यह तिभुज सिद्ध हो गया कि संबुरूप है, तो उसी की संगत भुजाएं है ठीक है, न, यह दोनों तिभुजो की संगत भुजाओं का अनुपाद है हो गया, अच्छा सेकिंड वाला क्या है, DCB और HGF, DCB और HGF में आजओ भाई, मैंने लिखा त्रिभुज अब हम कर रहे हैं दूसरा हिस्सा, त्रिभुज DCB वा त्रिभुज HGE ठीक है, यहां पर HGE, DCB, ठीक है देखो यार, अब यह तो ऐसी हो जागा, इसका कोई काम नहीं है यहां पर आप सीधा-सीधा देखो, यहां कर रहा हूँ ठीक है, इंदरुत में DCB और HGE में DCB कहा है, पहले विजुलाइज करो एक बार ठीक है, DCB, इसको मैं मिटा दीता हूँ DCB कहां पर है D से C पे गए, B पे निकले यह वाला DCB है, और HGE कहां पर है, H से G पे गए, E पे निकले यह रहा तो यह तो अपने आप ही अराम से हो जाएगा आप से यार, देखो, इसका 2 उसका 4 कौन 2 बराबर कौन 4 उपर सिद्धिकिया लिख ले ना यार 1, 2, 3, 4 सारी बराबर कर चुके हैं तो उन में से कोई साभी दो उठा के लिख सकते हो ठीक है, दूसरी बात क्या इसका B और इसका C बराबर हो जाएगा इसी परकार, ठीक है, इसका B और इसका C, क्यों, क्योंकि जो त्रिभूज ABC है ना वो समरूप दिया गया है F, G, H, K बड़े वाले त्रिभूज के, तो मतलग इस बड़े वाले त्रिभूज का कोण B छोटे वाले में भी तो आ रहा है और इस बड़े वाले त्रिभूज का कोण E छोटे वाले में भी तो आ रहा है तो B और E बराबर हो गए जैसे यह बराबर होगा है अभी छोटो अले त्रबूज में ध्यान दो 2 बराबर 4 D बराबर E तो भुजा भुजा या वह सोड़ी तो कोण कोण नियम से ठीक है एंगल एंगल समरूपता से त्रबूज जो भी था यह क्या था DCB और HGE DCB DCB समरूप हो गया त्रबूज HGE यह हो गया तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको इस वीडियो में इतना ही जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद